जिसके बाद किसानों को प्लस कंड्रोल रूम ले जाकर वहां से छोड़ दिया गया विगत काफी समय से किसान सरकार के करशी कानून बिल को लेकर लगातार प्रदर्शिन कर नहीं है धर्णे पर पेठी कुवर सीह किसान नेता और एड़ोकेट शिव सीह के नेतरत में यह धर्णा आउजित किया गया जिसमें उनका कहना है कि सरकार अपने पैसले पर अडिक है तो हम किसान भी इसके विरोत पर अडिक है उनका नारा एक पेर रेल में एक पेर जेल में हम पीछे हटना नहीं चाहते सरकार को हम किसानों की बात सुननी होगी और बिल वापस लेने होगी एक दख कारया होगी और वापस बाया होगी और टु करत को अधा ि रिलाडस पाल एंट झाल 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 हम आज राश्ट्री अहवान पर ट्रेन रोकने गए थे, हम लोग पट्री पर बैठे ही थे, यहाँ की पुलिस ने हम सब को गिरिपतार कर लिया है, पर हम डरने वाले नहीं है, एक पैर रेल में तो दूसरा पैर जेल में, लेकिन मैं कहना चाहता हूँ, देश की हुकूमत को, देश की सरकार को, यह किसानों से पंगा लेना आपको महगा पड़ेगा, जल्दी से जल्दी की तीनों काले कानून वापस लीजिए, अन्यथा आपका सुपड़ा साप कर देंगे, और जो किसानों से टकराएगा, चूर-चूर हो जाएगा। वहाँ पर मोधी सरकार की पुलिस ने, मोधी सरकार की हुकूमत ने हम लोगों को गृपतार करने का काम किया है, लेकिन हम लोग घोश्रा करते हैं इस मंच के माध्यम से, कि जिस तरह से आपकी दूरदसा पंजाब की जनता ने किया है, यही दूरदसा आप देश का किसान कर और नहीं तो आपको काले कानून वापस लेना होगा यह चेतावनी मध्ध प्रदेश के रिवा जिले से संयुक्त मोर्चा के किसानों द्वारा की जा रही है आप मोदी जी समझ लीजे ये आपको सबक है और तत्काल काले किसान बिल आप वापस लीजिए ये तो तीन महीने से चलना है लेकिन रिवा में 47 बाद दिन है आज अंदूलन का आपका नाम सियु सिंग सेयोजक्त सेयुक्त किसान मोर्चा वाइज ऑफ रैट्स के लिए रिवा से नितेश सी गहरवार की पोर्ट